आज लखनऊ महानगर की तरफ से बहुत ही व्यापक मंदिर स्वच्छता अभियान का आयोजन किया गया है, जहां लगभग 700 मंदिरों में सफाई का अभियान हो रहा है। उसी के निमित्त मैं यहाँ चंद्रनगर में इस सनातन धर्म मंदिर में आया हुआ हूँ। और हम सब के मन में जितने भी प्रकार की मलिनता थी वो सब अब दूर हो गई है, क्योंकि अब कल ही भव्य ram mandir में श्री रामलला विराजमान की मूर्ति प्राण प्रतिष्ठित होने जा रही है। मानी हुई बात है कि यह क्षण हर उस राम भक्त को, हर उस कार सेवक को, इवन जिन्होंने अपना जीवन बलिदान कर दिया, सबको ध्यान आता होगा। क्योंकि हम लोग उस जमाने में ये गीत गाते थे कि जन जन के मन में राम रमे और प्राण प्राण में सीता है, हर हृदय की धड़कन रामायण पग पग पर बनी पुनीता है, यदि राम नहीं है प्राणों में तो श्वासों का घट रीता है, इसलिए नरनाहर श्री पुरुषोत्तम का हम मंदिर भव्य बनाएंगे, सौगंध राम की खाते हैं हम मंदिर वहीं बनाएंगे। और आज वो सौगंध पूर्ण होने जा रही है। और सौगंध सौगंध पूर्ण होने में भगवान ने कितना सुंदर अप्रतिम दृश्य दिखाया है कि केंद्र में श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में दूसरी बार हमारी सरकार आई है और उत्तर प्रदेश में योगी जी के नेतृत्व में दूसरी बार सरकार आई है। दोनों जगह राम भक्तों की सरकारें हैं। और इतना ही नहीं है, जब भगवान अपने आवास में प्रवेश किए हैं तो चार करोड़ गरीबों को भी आवास मिला है, हर गांव में सड़क पहुंची है, हर गांव में बिजली पहुंची है, ग्यारह करोड़ लोगों को शौचालय मिला है, सभी महिलाओं को गैस भी मिली है। और इतना ही नहीं हुआ है, अगर आप देखें तो हम पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बने हैं, चौथे बड़े स्टॉक एक्सचेंज बने हैं, तीसरे बड़े ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर बने हैं, दूसरे बड़े मोबाइल हैंडसेट मैन्युफैक्चरर बने, और तो और चांद के अछूते कोने को छूने वाले हम दुनिया के पहले देश बने। और उसका नाम प्रधानमंत्री जी ने पॉइंट शिव शक्ति रखा है। शिव शक्ति अर्थात भगवान शंकर और पार्वती। रामचरितमानस में प्रसंग है कि जब भगवान वापस अयोध्या आए थे तो शंकर जी और माता पार्वती जी ने उनकी स्तुति में एक गीत कहा था, जय राम रमा रमणम शमनम भवताप भयाकुल पाहि जन्म। आप सबने सुना होगा। तो आज मुझे ऐसा लगता है कि जब भारत की शक्ति चंद्रमा तक पहुंच के पॉइंट शिव शक्ति के रूप में वैसा ही आशीर्वाद आज ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा के समय प्राप्त हो रहा होगा कि मानो उसी रूप में भगवान शंकर हमको आशीर्वाद दे रहे होंगे। तो मैं कह सकता हूं कि भारत का परिवर्तन की, भारत के गौरव की भी प्राण प्रतिष्ठा हो, हो चुकी है। तो एक पंक्ति में अगर कहना चाहूं कि अरुण गगन पर महाप्रगति का अब ये मंगल गान उठा, करवट बदला अंगड़ाई ली सोया हिंदुस्तान उठा।
सर 24 घंटे से भी इकट्ठा हो रहा है। अभी अमेरिका से भी तस्वीर आई थी, वहाँ पे भी पूरे पूरे काफिले निकल रहे हैं लोग हर्षोल्लास मना रहे हैं। लेकिन यहाँ भारत में बैठे कुछ विपक्ष के लोग तमाम सवाल खड़े करते हैं। वो कभी कहते हैं ये बीजेपी का इवेंट है, कभी बताते हैं, कभी राम के अस्तित्व पे सवाल खड़े करते थे। आज ये इस तरह की बातें कर रहे हैं, इनके बारे में क्या कुछ कहें?
देखिए, मैं कहना चाहूंगा कि जब आज श्री राम जन्मभूमि न्यास ने पूरी उदारता का परिचय दिया है, सबको इनवाइट किया है, गोली चलाने वालों को भी, यहां तक कि जो मंदिर पक्ष के विरुद्ध के पक्षकार थे इकबाल अंसारी, उसको भी इनवाइट किया है और वो भी आ रहे हैं। मुझे लगता है, और आपको एक और बात बता दूं कि जो सबसे पहले मूर्तियां प्रकट हुई 22-23 दिसंबर 1949 की रात, तो उसकी सबसे पहले गवाही किसने दी थी? यूपी पुलिस के एक सिपाही ने, जिसने कहा था कि मुझे दिव्य रोशनी नजर आई और जब वो रोशनी हटी तो वहां पर श्री राम लला विराजमान थे। उसका नाम था अब्दुल बरकत। अब्दुल बरकत को रोशनी 1949 में दिख गई थी, मगर इन लोगों को रोशनी 2024 तक नहीं दिख पा रही है। ये इसलिए नहीं हो पा रहा है क्योंकि इनके पास वह भक्ति की दृष्टि नहीं है। तो मैं कहना चाहूँगा अभी सब लोगों से कि हम सबके प्रति कोई बैर भाव नहीं रखते। जो कहा गया बैर न कर काहू सन कोई, राम प्रताप विषमता खोई। किसी से कोई विषमता नहीं है, किसी से कोई बैर नहीं। पर उनसे मैं अनुरोध करना चाहूँगा कि मन की सारी कुटिलता और राजनीति की सारी कुटिलता को छोड़कर भगवान को भजिए तो आपको भी अच्छी गति प्राप्त होगी। जो कहा गया है अजहु तात भज तज कुटिलाई, राम भजे गति के ही नहीं पाई। तो उसको तरफ आप आइए। और फिर भी मैं कहता हूं मन ना हो तो बेमन से आ जाइए, क्योंकि तुलसीदास ने कहा है तुलसी अपने राम को रीझ भजे चाहे खीज, खेत पड़े पर जामी है उल्टा सुल्टा बीज। खेत में अगर बीज पड़ जाता तो कुछ तो उगाता है। रीझ के ना भजो, हम तो रीझ के भज रहे हैं, आप खींच के भजो तो भी स्वागत है।